रिशी केस के एक प्रसिद महात्मा बहुत ब्रिद हो चले थे और उनका अंत निकट था एक दिन उन्होंने सभी सिस्यों को बुलाया और कहा प्रिये सिस्यों मेरा सरीर जिर्ण हो चुका है और अब मेरी आत्मा बार-बार मुझे इसे त्यागने को कह रही है और मैंने निश् सुर्य मकर रासी में प्रविस कर जाएगा तब मैं यह लोग त्याग दूँगा गुरु की वानी सुनते ही सिस्य घबडा गए शोक विलाप करने लगे पर गुरु जी ने सब को सांत रहने और इस अटल सत्य को स्विकारने के लिए कहा कुछ देर बाद जब सब चुप हो गए तो एक सिस्य ने पूछा गुरु जी क्या आप आज हमें कोई सिक्षा नहीं देंगे अवस्य दूँगा गुरु जी बोले मेरे निकट आओ और मेरे मुख में देखो एक सिस्य निकट गया और देखने लगा बताओ मेरे मुख में क्या दिखता है जीव या दात उसमे तो बस जीव दिखाई दे रही है शिष्य बोला फिर गुरुजी ने पूछा अब बताओ दोनों में पहले कोन आया था पहले तो जीवी आई थी एक शिष्य बोला अच्छा दोनों में कठोर कोन था गुरुजी ने पुना एक प्रस्न किया जी कठोर तो दाथी था एक शिष शिस्यों इस जग का यही नियम है जो कुरूर है कठोर है और जिसे अपने ताकत या ज्ञान का घमंड है उसका जल्द ही विनास हो जाता है अता तुम सब जीव की भाती सरल विनम्र व प्रेम पूर्ण बनो और इस धरा को अपने सतकर्मों से सीचो यही मेरा आखरी संदेश ह और इन ही सब्दों के साथ गुरू जी पर लोग सिधार गए तो दोस्तों अगर कहानी आपको पसंद आई हो तो एक लाइक अवश्च करें धन्यवाद